हेलो जी, नमस्कार, राम राम। Bahala ki rasoi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं एकदम चटपटी तीखी मसालेदार राजस्थान की पारंपरिक बहुत ही फेमस बेसन के गट्टे की सब्ज़ी। जी हाँ फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छी लगती है और इसे आप पूरी पराठा, रोटी या चावल किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। मैं यहाँ पे lachha paratha के साथ इसको सर्व कर रही हूँ और ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में। और फ्रेंड्स, जब भी आपके पास घर में सब्ज़ी अवेलेबल ना हो तो आप बेसन और दही या छाछ जो भी आपके पास हो उसी से इसको आप बना सकते हैं। आपको किसी भी सब्ज़ी की यहाँ पे नीड नहीं है। तो चलिए हम फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो
सबसे पहले हम एक परात लेंगे जिसमें डेली आटा लगाते हैं, उसमें हम दो कप बेसन, बारीक बेसन यूज़ करेंगे यहाँ पे हम। और चाय बनाते हैं वही कप अपना ले रहे हैं तो दो कप बेसन यहाँ पे यूज़ करेंगे। उसमें थोड़ा सा साबुत धनिया या खड़ा धनिया जो होता है उसको इस तरह से क्रश कर लेंगे और डाल देंगे। एक चम्मच हम यहाँ पे अजवाइन लेंगे और इसको भी हाथों से क्रश करते हुए बेसन के अंदर ऐड कर देंगे। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। दो चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्ची, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक पिंच मैं यहाँ पे बेकिंग सोडा ऐड कर रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डाल लें, अदरवाइज़ इसके बिना भी आपके गट्टे सॉफ्ट बनेंगे। दो चम्मच यहाँ पे हम सरसों का तेल डाल देंगे और चार से पाँच चम्मच अब मैं इसमें दही ऐड कर रही हूँ। दही से हमारे गट्टे जो हैं वो बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। सारी चीज़ें डालने के बाद मैं हाथ से अच्छे से पहले इन सभी मसालों को और दही और तेल को बेसन के अंदर अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद थोड़ा थोड़ा हम यहाँ पर पानी डालकर बिल्कुल चार से पाँच टेबल स्पून हमें यहाँ पे पानी लगेगा, बहुत ज़्यादा पानी नहीं यूज़ होगा। तो हाथ में थोड़ा सा पानी लेते हुए हम एकदम मीडियम जो डो है वो तैयार करेंगे, ना ज़्यादा बारीक और ना ही ज़्यादा मोटा। तो जब बेसन का आटा लगाते हैं तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से हाथों में चिपक जाता है, तो आपको टेंशन ना लेनी, बेसन चिपकता ही हाथों में, गेहूँ के आटे की तरह नहीं होता है। तो आपको चाकू या चम्मच जो भी हो उससे इस तरह से हटा लेना है इसको, और हाथों पे थोड़ा सा आपको सरसों का तेल लेकर इस तरह से, और फिर इसको जो हमारा डो है आटा हमने लगाया है इसको इस तरह से नीट करना है। तो ये बहुत ही अच्छा सा आपका सॉफ्ट सॉफ्ट हो जाएगा और पूरा इसको एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी में आपको लगाना है। बहुत पतला आटा भी नहीं लगाना और बहुत टाइट भी। ये देखिए इस तरह से हाथ से आपका दबना चाहिए। अब 10 मिनट के लिए हम इसको क्या करेंगे, ढककर साइड में रख देंगे। और जब तक हम जो मैंने लहसुन छील के लिया था ग्रेवी के लिए, इसको हम यहाँ पे कूट लेंगे। तो ये मैं लहसुन कूट रही हूँ यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके।
ये देखिए लहसुन कुट गया हमारा। अब हम दो टमाटर लेके मैंने यहाँ पे चॉप्ड कर लिए है। ये हाइब्रिड टमाटर लिए थे। थोड़ा सा यहाँ पे हरा धनिया ले लिया है। और अब हम गैस की फ्लेम को ऑन करके एक पतीला लेंगे बड़ा साइज़ का और उसमें एक लीटर पानी ऐड करके इसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे। और जब तक पानी बॉईल होगा तब तक हम अपने आटे से दस मिनट हो गए हमारे आटे को थोड़ा सा हाथों पे तेल लेते हुए अच्छे से इसके लोग तैयार कर लेंगे। ये देखिए, बराबर बराबर मात्रा में छोटी छोटी आटे की लोइयाँ लेकर हम इसके लोग बनाएँगे। तो यहाँ पे मैंने छः पेड़ी ली हैं और इन छहों पेड़ियों से मैं यहाँ पे लोग बना रही हूँ। ये मैंने छहों लोग बना लिए हैं। ये देखिए बहुत अच्छे बने हैं। पानी है, ये हमारा गर्म हो गया है जब तक लोग बनाए। अब इस उबलते हुए पानी में हम एक एक लोग ऐड करेंगे ताकि पानी का जो है वो टेम्परेचर कांस्टेंट रहे, बॉयल लगातार आता रहे और एक एक लोग इसमें ऐड कर देंगे। इसको 15 से 20 मिनट हमें खुला ही उबालना है हाई फ्लेम पे। जैसे ही हमारे गट्टे उबलेंगे, ये पानी के ऊपर तैरने लगेंगे। अभी ये नीचे है तो चलिए जब तक ये उबल रहे हैं हम थोड़ी और ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो टमाटर हमने काटे थे इनको मिक्सी के जार में डालकर इसकी ग्रेवी बना लेंगे, पेस्ट बना लिया हमने। उसके बाद मैं यहाँ पे दही यूज कर रही हूँ। तो दही को फ्रेंड्स आपको ग्रेवी में फेंट करके ऐड करना होगा। अगर आप लस्सी छाछ यूज़ कर रहे हैं तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप आधा लीटर लस्सी या फिर आधा लीटर छाछ ले लीजिए। और अगर दही ले रहे हैं एक कटोरी तो इसको फेंट लीजिए। हम वापस गट्टों पर आ जाते हैं। ये देखिए सारे जो लोब हैं हमारे ये एकदम से ऊपर आ गए हैं पानी के और ये बहुत अच्छे बन के हमारे तैयार हो गए हैं। एक भी जो हमारा लोग है वो फटा नहीं है। ये देखिए मैं इनको सबको पानी से बाहर निकाल लूँगी और ये जो पानी है ये हम ग्रेवी में यूज़ कर लेंगे, इसे फेंकेंगे नहीं। इन सभी को अब हम छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। तो ये हमारे गट्टे बनकर तैयार हो गए हैं। जैसे गट्टे काट लेंगे अब हम ग्रेवी की तरफ मूव कर जाएँगे। तो ये सारे गट्टे मैंने यहाँ पे काट लिए हैं। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अच्छे गट्टे बने हमारे तैयार हुए हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे तीन बड़े चम्मच तेल लिया है, उसमें थोड़ा सा जीरा डाल दिया है। जैसे जीरा चटका उसके बाद लाल मिर्ची डाल दी है और उसके बाद में मैंने अपना जो लहसुन कूट के लिया था वो डाल देंगे। अगर आप लहसुन और प्याज नहीं खाते हैं तो आप लहसुन को स्किप कर सकते हैं और डायरेक्ट लाल मिर्ची, हल्दी और धनिया पाउडर डाल के इसको अच्छे से पका लीजिए और उसके बाद इसमें टमाटर की जो प्यूरी बनाई हमने उसको ऐड कर दीजिए।
और अब इस प्यूरी में हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे, दो चम्मच। तो मेरी चम्मच छोटी रहती है। और अब इसको हम ढककर पका लेंगे। स्लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट इसको पकाएँगे ताकि जो हमारा पेस्ट है टमाटर का ये अच्छे से पक जाए। ये देखिए, टमाटर का पेस्ट पक गया है बहुत अच्छे से। अब इसके अंदर हम दही ऐड कर देंगे जो हमने फेंटा है। आप अगर लस्सी यूज़ यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे इस स्टेज पे आप लस्सी ऐड कर दीजिए और इसको बहुत लगातार आपको चलाते रहना पड़ेगा। बहुत देर तक नहीं चलाना, जब तक एक उबाल आ जाए, जब तक आपको इसको चलाना है, फिर बीच बीच में आप इसको स्टीर कर सकते हैं। अब जैसे ये मेरा पक गया, मैं इसके अंदर जो गट्टे का पानी था, जो हमने लोग उबाले थे बेसन के, वो पानी था, वो इसमें ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा पानी मैंने यहाँ पे और ऐड कर दिया है। तो आप ग्रेवी के हिसाब से इस स्टेज पर पानी ऐड कर सकते हैं, जितनी पतली आपको रखनी है या फिर जितनी गाढ़ी बनानी है। ये देखिए, ये एकदम परफेक्ट लग रही है मेरे को और इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। तो अब हम इसके अंदर क्या करेंगे, गट्टे ऐड कर देंगे। मैं यहाँ पे आधे गट्टे इसके अंदर ऐड करूँगी और आधे गट्टे मैं यहाँ पे रख लूँगी, क्योंकि फ्रेंड्स मेरी जो बेटी है उसको ग्रेवी वाली सब्ज़ी खाना पसंद नहीं है। तो उसको मैं सेलो फ्राई करके अलग से थोड़ा सा तेल लेके सेलो फ्राई कर लूँगी और वो सॉस के साथ गट्टे खाती है, उसे बहुत अच्छे लगते हैं। ये देखिए, हम बीच बीच में ग्रेवी को चलाते रहेंगे और अब इसको हम ढक के तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे और ये हमारी सब्ज़ी जो है वो बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। तेल बिल्कुल पूरा ऊपर आ गया है और बहुत
अच्छी सब्ज़ी बनी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और अब हम इसमें क्या करेंगे, जो कटा हुआ धनिया था वो ऐड कर देंगे। शुरुआत में हमको ग्रेवी को थोड़ा सा पतला रखना है, क्योंकि गट्टे जो हैं वो ग्रेवी को सोख कर लेते हैं तो बाद में ये गाढ़ी ना हो, उसके लिए शुरू में हम थोड़ी सी इसको पतली रख रहे हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और जो भी आपके अनुभव हो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पर एक लाइक कर दीजिए। और lachha paratha की रेसिपी फ्रेंड्स मैं जल्दी अपने वीडियो चैनल पर आप लोगों के लिए लेके आ रही हूँ। तो जब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को एंड तक देखने के लिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.